Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है अपराजिता का पौधा। अगर आपका अपराजिता का पौधा सूखने लग गया है और आपके अपराजिता के पौधे में बिल्कुल नई ग्रोथ आनी बंद हो गई है और बिल्कुल भी फ्लावरिंग बंद हो गई है, यानी कि आपका अपराजिता एक भी फूल नहीं दे रहा है, तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ बहुत ज़रूरी Care tips जिनका कि आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है अपराजिता के पौधे पर, तभी आपका अपराजिता अच्छी फ्लावरिंग करता है और लगातार ग्रोथ करता रहता है। क्योंकि लगातार ग्रोथ करेगा, नई ब्रांचेस निकालेगा, तभी फ्लावरिंग आपको अपराजिता के पौधे पर मिलेगी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही बढ़िया fertilizer जिसको देने से आपका अपराजिता फिर से अनगिनत नई ग्रोथ और अनगिनत फूलों से भर जाएगा। तो ये चीज़ क्या है, आपको इसका इस्तेमाल कैसे करना है अपने अपराजिता के पौधे पर, इसके साथ ही आपको अपने अपराजिता के पौधे की Care कैसे करनी है, तभी आपका पौधा अच्छी फ्लावरिंग करेगा। टिप्स नंबर वन, सबसे पहले तो आपको जब भी अपराजिता का पौधा आप लगाते हैं तो अपराजिता के पौधे को आप एक सपोर्ट ज़रूर दे दीजिए। सपोर्ट देने से आपका अपराजिता का पौधा ऊपर की तरफ अच्छे से ग्रोथ करता है और नई ब्रांचेस लगातार निकालता रहता है। लेकिन अगर आप इन लंबी ब्रांचेस को अपने पौधे के अंदर नहीं रखना चाहते हैं तो आप इसकी प्रूनिंग भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको अपने अपराजिता को लंबा बनाना है, आप चाहते हैं कि आपका अपराजिता लंबा और घना हो जाए, तो इसके लिए इसको लगाते समय आप सपोर्ट ज़रूर दे दें। अगर आपने अभी तक कोई सपोर्ट नहीं लगाया है तो अभी भी आप इसकी मिट्टी में कोई मोटा डंडा सपोर्ट के लिए गाड़ दीजिए, जिससे कि अपराजिता की जो ब्रांचेस है ना, अपराजिता एक लता है, एक बहुत ही कोमल ब्रांचेस वाला पौधा है। अगर इसको सपोर्ट नहीं मिलता है तो ये प्रॉपर तरीके से ग्रोथ नहीं करता है, तो इसीलिए आप इसको सपोर्ट ज़रूर दें। इसके तनों को आप किसी सपोर्ट से बांध दीजिए, किसी भी धागे की सहायता से इसको आप बांध दीजिए, तो आपका पौधा ऊपर ऊपर ग्रोथ करता चला जाता है और नई ब्रांचेस निकालता चला जाता है। और जितनी नई ब्रांचेस ये निकालेगा आपके पौधे में, उतनी ही अच्छी फ्लावरिंग आपको मिलेगी। दूसरी गलती आप करते हैं जिसकी वजह से आपका अपराजिता फूल देना बंद कर देता है, जैसे ही ये फूल इसके सूखते हैं, आज आपका अपराजिता का पौधे का जो फूल खिला है और अगले दिन ये मुरझा जाता है, तो अगले दिन आप इसको निकाल करके फेंक दीजिए। इसको आपको अपने पौधे के अंदर नहीं रखना है। अगर आपने फिर भी इसके फूलों को इसके अंदर ही छोड़ दिया तो पौधा जो है वो बीज बनाना स्टार्ट कर देगा और इसका जो पूरी एनर्जी है वो बीजों को बनाने में लग जाएगी। आप देख सकते हैं ये फलियां इसकी इस तरीके से जैसे ही ये मैच्योर हो जाती है, इसकी फली कुछ इस तरीके से दिखाई देने लग जाती है। मैंने काफ़ी सारी नीचे की फलियां छोड़ी हुई है ताकि मैं बीज इकट्ठे कर सकूं अपराजिता के पौधे के लिए। अगर आपको भी बीज चाहिए तो इस तरीके से आप कुछ फलियां छोड़ सकते हैं, लेकिन सभी फूलों को आप ना छोड़ें।
अगर आप अपराजिता की फलियों को बीज के लिए स्टोर करके रखना चाहते हैं तो आप इसकी फलियों को कुछ इतना आप मैच्योर होने दें, कम से कम इसकी जो फली है ना वो पीली पड़ जाए कुछ इस तरीके से। इसके बाद इसको तोड़ करके आप छायादार वाली जगह पर दो चार दिन सुखा लीजिए। सुखाने के बाद आप इसको किसी भी पॉलीथीन में बांध करके रख दीजिए और जैसे ही इसका सीज़न आता है, इसको ग्रो करने का जो सीज़न है वो मार्च का महीना है या फिर बारिश में भी आप इनकी फलियों को ग्रो कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप इसको स्टोर करके अनगिनत पौधे अपराजिता के बहुत आसानी से घर पे उगा सकते हैं। इसके बाद टिप्स नंबर थ्री, अगर आपके अपराजिता के पौधे में लंबी लंबी लताएँ इधर उधर फैल रही हैं, बहुत ज़्यादा पॉट से बाहर निकल रही हैं, तो इनको आप काट दीजिए। इसको काटने के कई सारे फ़ायदे हैं। पौधे को मैनेज करना आसान हो जाएगा और जैसे ही हम ऊपर की ब्रांचेस को काटते हैं तो हमारा पौधा और ज़्यादा नई ब्रांचेस को निकालने के लिए एक्टिवेट हो जाता है। तो अगर आपको अपने पौधे को घना बनाना है तो ऊपर से इसकी प्रूनिंग करना बहुत ज़रूरी होता है। ये जो लंबी ब्रांच बाहर निकल रही है इनको आप टाइम टाइम पर काटते रहिए तो आपका पौधा नीचे से ही नई ग्रोथ निकालेगा। और कुछ ही दिन में आप देखेंगे कि अगर आप लगातार अपने अपराजिता के पौधे की प्रूनिंग करते रहते हैं, लगातार इसके टिप को काटते रहते हैं, तो आपका पौधा पहले से ज़्यादा घना और घना होता चला जाएगा। फ्रेंड्स, इसके बाद टिप्स नंबर फोर, जिसकी वजह से अपराजिता की पत्तियां सूखने लग जाती है, अपराजिता का पौधा सूखने लग जाता है और कभी-कभी पूरा का पूरा अपराजिता का पौधा आपका सूख जाता है, वो होता है इसकी मिट्टी। इसकी मिट्टी बहुत बड़ा कारण होती है अपराजिता के पौधे को हेल्दी बनाकर रखने के लिए। आपको हमेशा अपराजिता के पौधे को लगाते समय एक ऐसी मिट्टी का इस्तेमाल करना है जिसमें लंबे टाइम तक कोई भी पानी रुके ना। दूसरी चीज़, आपको अपराजिता के पौधे की मिट्टी में पानी का विशेष रूप से ध्यान रखना है। इसकी मिट्टी को आपको हमेशा हल्का सा मॉइस्ट बना के रखना है। कभी भी ऐसी कंडीशन नहीं होनी चाहिए कि आपके अपराजिता के पौधे की जो मिट्टी है वो सूख जाए, हार्ड हो जाए। जैसे ही आपको आपके अपराजिता के पौधे में पानी की कमी महसूस हो, लगे कि ये मिट्टी आपकी बिल्कुल सूख गई है, तो तुरंत से आप इसमें पानी डाल दीजिए। अगर आपने पानी डालने में डिले करा, इसको पानी देर से दिया आपने, तो इसकी पत्तियां बहुत नाजुक होती हैं और ये एकदम से मुरझा जाएंगी। और पानी ज़्यादा देर तक रोक देने से कभी-कभी इसका बहुत बुरा असर पौधे के ऊपर पड़ता है और आपका पौधा जो है अचानक से ही सूख कर सारी पत्तियां गिराना शुरू कर देता है। तो इसीलिए हमेशा अच्छी मिट्टी का इस्तेमाल करें और इसकी मिट्टी को हमेशा हल्का मॉइस्ट रखें, बहुत ज़्यादा गीला नहीं रखना है। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा भर भर के आप पानी दें, बहुत ज़्यादा पानी देने से भी इसकी मिट्टी में फंगस लग जाएगा और इसकी वजह से भी अपराजिता की जड़ें गल जाती हैं और हमारा पौधा खराब हो जाता है। अगर आपके पौधे की जो मिट्टी है वो शाम तक एकदम से सूख जाती है और इसकी पत्तियां मुरझाई हुई सी दिखाई आपको दे, तो आप इसके पौधे की जो मिट्टी है इसके ऊपर थोड़ी सी कोकोपीट की एक लेयर बना दीजिए, या फिर अगर आपके पास घर में धान का छिलका रखा हुआ है तो इसकी मिट्टी की जो ऊपर की परत है आप उसको धान के छिलके से कवर कर दीजिए। इससे मिट्टी एकदम से सूखती नहीं है और हल्की मॉइस्ट हमेशा बनी रहती है।
और ऐसा करने से आपका अपराजिता हमेशा हरा भरा बना रहेगा और लगातार फ्लावरिंग करता रहेगा। अब है टिप्स नंबर फाइव, जो कि अपराजिता का fertilizer है। इससे पहले के वीडियो में मैंने आपके साथ प्याज के छिलके का fertilizer शेयर किया था, जो कि अपराजिता के पौधे के लिए बहुत ही बढ़िया homemade लिक्विड fertilizer है। अगर आपके पास घर में कोई भी fertilizer नहीं है तो आप सिर्फ प्याज के छिलके का fertilizer बनाकर अपने अपराजिता को लगातार दे दीजिए। इसके साथ ही एक चम्मच चाय की पत्ती अगर आप पंद्रह दिन में एक बार अपराजिता के पौधे को दे देते हैं तो इससे अपराजिता का पौधा कभी भी फूल देना बंद नहीं करेगा, क्योंकि अपराजिता के पौधे को सारे ही न्यूट्रिशन इन दोनों चीज़ों से मिल जाती है। तो ये बहुत ही आसान सा सॉल्यूशन है, बहुत ही आसान homemade सॉल्यूशन है। अगर आपके पास कोई भी fertilizer नहीं है तो आप प्याज के छिलके का fertilizer लगातार बनाकर कम से कम पंद्रह दिन में एक बार अपने अपराजिता के पौधे को ज़रूर दें। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक ऐसा कंपोस्ट जो कि बहुत ही आसानी से आप मार्केट से ले सकते हैं। अगर आप घर में homemade fertilizer नहीं बनाना चाहते हैं तो ये कंपोस्ट बहुत ही आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। ये जो कंपोस्ट है ये है सरसों की खली का पाउडर। सरसों की खली के पाउडर की जगह आप सरसों की खली भी ले सकते हैं। इसको भिगोकर भी मात्र एक टुकड़े सरसों की खली को भिगो करके आप अगले दिन जो लिक्विड fertilizer बनता है उसको छान करके अपने अपराजिता के पौधे में दे सकते हैं। आप बिना छाने भी उसको डाइल्यूट करके अपने अपराजिता के पौधे में दे सकते हैं। सरसों की खली का पाउडर हम इसलिए इस्तेमाल करते हैं अपराजिता के पौधे के अंदर क्योंकि जो सरसों की खली का पाउडर है वो नाइट्रोजन का बहुत ही बढ़िया सोर्स है। इसके साथ ही बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स और सारा ही न्यूट्रिशन जो कि एक पौधे को चाहिए होता है वो सभी का सभी सरसों की खली से मिल जाता है। ये सॉलिड फॉर्म में भी आता है और पाउडर फॉर्म में भी आता है। इसको आप बहुत ही आसानी से ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हैं। मैंने खुद इसको ऑनलाइन फ्लिपकार्ट से जाकर लिया है। इसको इस्तेमाल करने का तरीका भी बहुत आसान है। अगर आप सीधे इसको अपने पौधे की मिट्टी में डालना चाहते हैं तो आप सिर्फ एक चम्मच, सिर्फ एक चम्मच पंद्रह से बीस दिन में एक बार आप अपने अपराजिता के पौधे की मिट्टी में कुछ इस तरीके से डाल दीजिए। अगर आप इसको भिगो कर डालना चाहते हैं तो आप एक चम्मच सरसों की खली के पाउडर को एक दिन के लिए भिगो कर छोड़ दीजिए और अगले दिन उस fertilizer को, उस लिक्विड fertilizer को आप अपने पौधे की मिट्टी में डाल दीजिए। फ्रेंड्स, बस एक बार आप इस fertilizer का इस्तेमाल करके अपने अपराजिता के पौधे में देखें और आपके पौधे में कभी भी फूलों की कमी नहीं आएगी। इसके बाद आखिरी टिप, अपराजिता के पौधे में अगर कीड़े लग रहे हैं, अगर आपको लगता है कि आपके अपराजिता के पौधे की पत्तियां कटी फटी है या कोई कीड़ा आकर आपके पौधे के पत्तों को खा रहा है, तो इसके लिए आप बेकिंग सोडा का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर नीम के पत्तों को उबालकर उसके पानी का स्प्रे कर सकते हैं। बेकिंग सोडा सबसे आसान सॉल्यूशन है। बेकिंग सोडा, खाने का मीठा सोडा किसी भी स्टोर से जहां पर आप घर का सामान लेने जाते हैं, राशन का सामान लेने जाते हैं, वहां पर आसानी से मिल जाता है। सफ़ेद रंग का पाउडर होता है। आपको एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा को एक लीटर पानी में घोलकर इसमें अच्छे से स्प्रे कर देना है। इसके पत्तों पर जहाँ पर आपको कीड़े लगते हुए दिखाई दे रहे हैं वहाँ वहाँ पर आप अच्छे से स्प्रे कर दीजिए। आपके अपराजिता के पत्ते जो हैं वो एकदम से हरे भरे हेल्दी बने रहेंगे और कोई भी कीड़ा आसपास आपके पौधे के नहीं भटकेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.